Hello everyone, welcome my new blog. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि एक काम भी मिल गया है। ये देखिए, आप लोगों को देख ही रहा होगा, हम लोगों ने एक शॉप खोली है, मतलब खुद की जो शॉप होती है वो हमारी है, घर के अंदर ही है और बहुत ही अच्छी है। अगर आप लोग अभी तक नहीं आए हो और आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो को पूरा पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। ये ना एक Harhit store है जो सरकार के द्वारा जो बेरोज़गार होते हैं ना उन लोगों को दिया गया है और इसमें ना फॉर्म वगैरह भरना पड़ता है, उस के तहत हमने फॉर्म भी भरा था मतलब, और तभी हम लोग की ये शॉप खुली है और इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा, काफ़ी टाइम पहले हम लोगों ने भरा था और इसके बाद काफ़ी सारा इसमें पैसा जो है वो खुद का लगाना पड़ता है, या फिर आप चाहे तो लोन भी ले सकते हैं, अगर आपके पास खुद का है तो खुद भी दे सकते हैं। और काफ़ी ज़्यादा झंझट तो देखिए, अगर कोई भी काम आप लोग करते हैं तो मेहनत तो उसमें ज़्यादा ही लगती ही लगती है। तो हमने ना 2021 में ये वाला फॉर्म जो भरा था और अब जाके हम लोगों की शॉप आई है और आप देख सकते हैं इसमें ना सरकार के द्वारा ही सामान जो है ना वो ऑर्डर करना पड़ता है और हम लोगों ने जो जो भी ऑर्डर किया है आप लोगों को दिख ही रहा होगा। और इसमें हैफेड की कंपनी, मतलब हर चीज़ जैसे कंपनी की मिलती है, जैसे हैफेड की चीनी हुई, हैफेड का तेल हुआ, मतलब ये कहने का मतलब ये है सरकार की तरफ से हम लोगों को सामान दिया जाता है और मशीन है उस पर हम लोगों को स्कैन करके सामान सारा जो है दे, देना पड़ता है। जो बिल वगैरह कट होता है सब सरकार की तरफ से ही दिया जाता है। तो ये देखिए इसमें ना आपको हर सामान मिल जाएगा। कुछ सामान जो है अभी ऑर्डर, मतलब जैसे जैसे सामान की लिस्ट आती है वैसे वैसे हम लोगों को ऑर्डर करना पड़ता है। ये देखिए इसमें हैफेड की शुगर भी है और मतलब बहुत सारी कंपनियां हैं, ये नहीं अभी हैफेड की भी है, हल्दीराम की भी है, आप हाथी की भी बोल सकते हो, मतलब बहुत सारी कंपनी है जो सबका इसमें सामान आप लोगों को मिल जाएगा और हर एक सामान बहुत ही अच्छा है। एक बार ज़रूर विज़िट कीजिएगा अगर आपने नहीं किया है तो। और दो काम है, मतलब एक तो घर संभालना, ऊपर से शॉप को संभालना, काफ़ी ज़्यादा मेहनत भी है। अभी शुरू किया है ना तो इतना ज़्यादा नहीं चल रहा है, लेकिन आगे आगे जैसे जैसे पुरानी होती जाएगी ना तो इसमें बहुत ही अच्छा मतलब लगने लगेगा। अभी थोड़ा सा उदास भी इसलिए रहते हैं क्योंकि अभी इतना ज़्यादा ग्राहक भी नहीं आते हैं तो थोड़ा सा मन भी उदास हो जाता है। तो I hope आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आता है तो please like, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और हर ही स्टोर की बहुत ही अच्छी मतलब भगवान का देना था हम लोगों को कि भगवान ने हमें यहाँ तक पहुँचाया है। और मैं उम्मीद करती हूँ कि भगवान इससे भी अच्छा मेरा जो रोज़गार है वो चलाए, इससे भी अच्छा हम लोगों को बेनिफिट हो, ताकि जो भी दुख के बादल हैं जो हमें मिले हैं वो छट जाएं। और तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। और अब वीडियो कंटिन्यू आते ही रहेंगे, छोटे छोटे ही सही लेकिन वीडियो डेली डाला करेंगे। Bye bye all of you.